आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, इस क्वेश्चन में बोल रहा है so that the electric field at a surface of a charge conductor is proportional to the surface charge density. देखिएगा इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है। क्वेश्चन बोल रहा है कि अगर हमारे पास कोई भी एक conductor है, चार्ज conductor है, तो उस पर जो electric field होगा उसकी वजह से जो electric field सरफेस पे उसके जो electric field होगा वो उसके चार्ज डेंसिटी के डायरेक्टली proportional होगा। ये बात हमें प्रूव करना है, ठीक है। तो मान लेते हैं कि हमारे पास कोई भी एक चार्ज conductor है, ठीक है, जैसे एक स्फेयर हम लोग यहाँ पे कंसिडर कर लेते हैं, ठीक है। ये एक स्फेयर है और ये एक conductor है, ठीक है गाइज, ये इसका सेंटर है और रेडियस मान लेते हैं इसका आर है, ओके। इस पे अगर हमने कोई भी चार्ज क्यू दिया है, अगर ये एक स्फेयर है गाइस, तो इसका जो रेडियस है, इस अगर इसका जो कर्वेचर है वो यूनिफॉर्म है, क्योंकि स्फेयर का जो कर्वेचर होता है वो यूनिफॉर्म होता है, ठीक है। और इसका रेडियस अगर आर है तो फिर डेफिनेटली हम लोग ये बात जानते हैं गाइस कि जो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन होता है conductor में वो यू मतलब सेल्फ डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। conductor को अगर हम लोग कोई चार्ज देते हैं तो वो सिर्फ conductor ही डिसाइड करता है कि हाँ चार्ज कहाँ कितना रहेगा, और इसको हम लोग डिनोट करते हैं sigma is inversely proportional to radius of curvature इस रिलेशन से, ठीक है। इस रिलेशन के अकॉर्डिंग जो होता है इस पे चार्ज डिस्ट्रीब्यूट होता है। तो क्योंकि रेडियस जो है यहाँ पे देख सकते हैं गाइस कि हर पॉइंट पे रेडियस ऑफ कर्वेचर जो सेम है और रेडियस आर के बराबर है, इसलिए सिग्मा की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, कांस्टेंट होगी। इसका मतलब कि पूरे स्फीयर पे चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन जो होगा वो इक्वल होगा, ओके। अब देखिए बात करते हैं electric field की। तो यहाँ पे अगर सेंटर पे मैं इस पे अगर कोई भी चार्ज क्यू अगर रख दिया जाए, ठीक है, कोई भी अगर चार्ज क्यू इसको दे दिया जाए तो यहाँ पे चार्ज जो है वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। हमने अभी बात की इसके बारे में, ठीक है, क्योंकि रेडियस ऑफ कर्वेचर जो है हर जगह इक्वल है, ओके। अब मैं क्या करता हूँ, मैं इसके सरफेस पे, इसके सरफेस के जस्ट ऊपर जो है एक गॉसियन सरफेस कंसीडर कर लेता हूँ, ठीक है। मान लेते हैं कि मैंने इसके सरफेस के जस्ट इसके सरफेस के ऊपर जो है मैंने एक गॉसियन सरफेस कंसीडर किया, ये इसके सरफेस के जस्ट ऊपर गए, ठीक है। ऐसा हम लोग कह सकते हैं कि ये जो गॉसियन सरफेस है वो इसके सरफेस पे ही है, या फिर इसका सरफेस जो है वो इस गॉसियन सरफेस से कोइंसाइड कर रहा है, कर रहा है, ऐसा हम लोग कह सकते हैं, ठीक है। ऐसा हमने गॉसियन सरफेस जो है वो कंसिडर किया है, ओके। तो अगर हमने ये गॉसियन स्फेरिकल सरफेस यहाँ पे कंसिडर किया है गाइस, तो इस गॉसियन सरफेस के लिए हम लोग गॉस का फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और गॉस का फॉर्मूला क्या होता है गाइस, गॉस का नियम होता है कि integral E dot D A जो नेट फ्लक्स होता है, ठीक है, नेट फ्लक्स होता है किसी भी गॉसियन सरफेस से पास होने वाला जो नेट फ्लक्स होता है, जो इंटीग्रल, क्योंकि net flux integral E dot D A ही होगा, ओके। तो नेट फ्लक्स की जो वैल्यू होती है वो net charge inside Net charge inside surface Gaussian surface के one by epsilon naught times होता है, ठीक है। मतलब integral E dot D A की जो वैल्यू है वो क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट के बराबर होगा, ठीक है। Again guys Gaussian surface, Gaussian, Gauss law क्या होता है? गॉस लॉ होता है कि जो नेट, नेट फ्लक्स होता है किसी भी गॉसियन सरफेस के थ्रू, वो उस गॉसियन सरफेस के अंदर जो नेट चार्ज होता है उसका one by epsilon naught times होता है, ठीक है। यानी phi equal to integral E dot D A equal to Q by epsilon naught यहाँ पे लिखा जा सकता है, क्योंकि जो गॉसियन सरफेस और जो चार्ज conductor है वो कोइंसाइड कर रहे हैं, यानी गॉसियन सरफेस के अंदर नेट चार्ज जो है वो क्यू है, ओके। तो यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं, क्योंकि ये जो स्फेरिकल conductor है गाइज, यहाँ पे अगर हम लोग बात करें Electric field की, तो ये पॉजिटिव चार्ज है। पॉजिटिव चार्ज पे जो Electric field होता है वो हमेशा ही अवे फ्रॉम द चार्ज होता है, कुछ इस सिचुएशन में, ठीक है, ऐसा होता है, ओके। और हर पॉइंट पे जो एरिया वेक्टर है वो भी कैसा है गाइज, एरिया वेक्टर की जो डायरेक्शन है हर पॉइंट पे वो भी आउटवर्ड नॉर्मल की तरह ही है, ठीक है, क्योंकि एरिया वेक्टर जो होता है वो एरिया के सरफेस के परपेंडिकुलर होता है, ठीक है। इसका मतलब ई और ए जो है, एरिया सॉरी Electric field और एरिया वेक्टर दोनों जो है उनके बीच एंगल हर पॉइंट पे जो है वो जीरो है। इसका मतलब इसको लिखा जा सकता है E multiplied by A into cos zero, क्योंकि ये क्या है, ए जो है गाइस टोटल एरिया लिख सकते हैं यहाँ से, integral E dot D A है, लेकिन इंटीग्रल डी ए को हम लोग टोटल एरिया लिख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि Electric field यूनिफॉर्म है हर पॉइंट पे, ओके। तो E into A into cos zero equal to हो जाएगा Q divided by epsilon naught, okay. तो यहाँ से देखिए हमें मिल जाएगा ई ए कॉस जीरो, यानी ई इंटू ए की वैल्यू ए ही रहने देते हैं इसको, इक्वल टू हो जाएगा क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। कॉस जीरो की वैल्यू वन हो गई, ओके। तो यहाँ से देखिए ई इक्वल टू मिल गया electric field equal to Q by A epsilon naught, okay. और यहाँ से हम लोग देख सकते हैं गाइज कि ये जो टर्म है क्यू बाई ए, ये क्या है, ये surface charge density of this conductor है, यानी ई को यहाँ से लिखा जा सकता है सिग्मा बाई एप्सिलॉन नॉट, ठीक है, ऐसा लिखा जा सकता है सिग्मा बाई एप्सिलॉन नॉट। और क्योंकि एप्सिलॉन नॉट जो है वो कांस्टेंट है गाइज, एप्सिलॉन नॉट जो है वो कांस्टेंट है जिसकी वैल्यू eight point eight five into ten power minus twelve के बराबर होती है, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग देख सकते हैं इस कांस्टेंट को अगर हटाएं तो प्रोपोर्शनलिटी का साइन आ जाएगा, यानी E is directly proportional to sigma, ठीक है। और यही हमें इस क्वेश्चन में प्रूव करना था गाइज कि किसी भी चार्ज conductor के सरफेस पे जो Electric field होता है वो चार्ज डेंसिटी के डायरेक्टली proportional होता है। तो ये जो है हमने यहाँ पे प्रूव कर दिया है, E directly proportional to sigma. Hope आपको समझ में आया होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।